प्रीति पढ़ने में बहुत ही कमज़ोर थी। वो पांचवी में ही दो बार फेल हो गई, इसलिए घर वालों ने उसे आगे नहीं पढ़ाया। फिर अठारह वर्ष होते ही घर वालों ने उसकी शादी तो कर दी, लेकिन प्रीति की माँ जानकी ने लड़के वालों से झूठ कहा कि वो दसवीं पास है। फिर शादी के कुछ दिन बाद,
मैं बहुत खुश हूँ प्रीति, जो मुझे तुम जैसी लड़की मिली, जो पढ़ी लिखी है। अच्छा अब जाओ, मेरे लिए वेज बिरयानी और पनीर विद स्टफ़ नान बना दो।
लेकिन प्रीति को उसकी बात समझ ही नहीं आई और वो रसोई में जाकर रोने लगी। क्या हुआ बहू? माँ, उन्होंने कुछ बनाने को कहा, लेकिन मुझे वो बनाना नहीं आता। ओहो, तो इसमें रोने वाली कौन सी बात है? मैं तुम्हारी मदद कर देती हूँ। उसके सास रजत के पास गई और उससे डिशेस के नाम पूछे और फिर रसोई में जाकर प्रीति की वो सब बनाने में मदद की। कुछ दिन बाद
प्रीति, अगर औरत शिक्षित हो तो वो अपने आने वाले बच्चों को भी अच्छे से पढ़ा लेती है। इसलिए मुझे चिंता नहीं कि आने वाले मेरे बच्चों का भविष्य कैसा होगा। मैं जानता हूँ तुम पढ़ा लोगी।
ये सुनकर वो घबरा गई और हिचकिचाते हुए बोली, अच्छा सुनो जी, अगर मैं पढ़ी लिखी ना हूँ तो और पांचवी फेल हुई तो?
What nonsense
प्रीति को लगा उसने फिर से कुछ खाने के लिए कहा। आप रुकिए, मैं अभी माँ जी से पूछकर ये बनाकर लाती हूँ, जो भी अभी आपने बोला।
are you mad Preeti?
आप रुकिए, मैं अभी देखती हूँ रसोई में जाकर।
क्या तुम्हें सचमुच में समझ नहीं आ रहा मैंने क्या कहा?
समझ में तो आ रहा है, लेकिन मुझे बनाना नहीं आता वो। रजत को कुछ गड़बड़ लगी। वो अंदर गया और एक पेपर लाकर प्रीति से बोला,
प्रीति, मुझे इस पर तुम्हारे साइन चाहिए।
क्या कहा सा? प्रीति ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। मुझे माफ़ कर दीजिए जी, मुझे पढ़ना लिखना नहीं आता। माँ ने आपसे झूठ बोला था, मैं दसवीं पास नहीं बल्कि पांचवी फेल हूँ। ये सुनकर रजत गुस्से में आ जाता है और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है।
क्या? पांचवी फेल? इतना बड़ा धोखा? तुमने झूठ कहा? माँ माँ, बाबूजी, यहाँ ही है।
उसकी आवाज़ सुनकर वो दोनों बाहर आ जाते हैं। क्या हुआ? क्यों चिल्ला रहा है? और ये बहू क्यों रो रही है?
माँ, इसने हमसे झूठ कहा था। ये दसवीं पास नहीं, बल्कि पांचवी फेल है। ये अनपढ़ है।
क्या ये अनपढ़ है?
शांत हो जाओ बेटा। और बहू, तुम मुझे बताओ क्या तुम दसवीं तक नहीं पढ़ी?
बाबूजी, मेरे बाबा ने समझाया था कि पाँच और पाँच दस होते हैं, और जब मैं पांचवी में दो बार फेल हुई तो वो दस हो गए। तब मुझे इतनी समझ नहीं थी। मुझे माफ़ कर दीजिए जो मैंने आप सबसे झूठ बोला।
गवार पांचवी में दो बार फेल हुई तो दसवीं पास हो गई। अगर तीन बार फेल होती तो पंद्रह पास कर लेती। निकल जाओ यहाँ से। अनपढ़ गवार कहीं की, मैं इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। अनपढ़ कहीं की।
शांत हो जा बेटा, अब ये जो भी है इस घर की बहू है। जो हुआ उसे भूल जाओ, हम इसे पढ़ाएँगे और काबिल बनाएँगे।
अगर ऐसा है तो आप रहिए इसके साथ। मैं इस अनपढ़ के साथ नहीं रह सकता।
रजत गुस्से में वहाँ से चला गया और किराए पर जाकर रहने लगा। अब उसके सास ससुर ने ठान लिया कि वो प्रीति को पढ़ा लिखा कर काबिल बनाएँगे। प्रीति ने भी सोच लिया कि वो अपने सर से पांचवी फेल का धब्बा हटाकर रहेगी। उसके सास ससुर ने उसके लिए घर में ही दो दो ट्यूशन लगवा दिया, क्योंकि स्कूल में बैठने की उसकी उम्र नहीं थी। अब वो दिन रात खूब पढ़ने लगी। फिर एक साल की दिन रात की पढ़ाई के बाद उसने सीधे ओपन से बारहवीं का फॉर्म भरा, जिसमें वो पास हो गई। माँ, बाबूजी, देखिए मेरा रिज़ल्ट आ गया, मैं बारहवीं पास हो गई। ये सब तुम्हारी मेहनत का परिणाम है बहू, अब तुम आगे की तैयारी करो। बारहवीं पूरी होते ही उसने नौकरी की तैयारी की। किस्मत उसके साथ थी, उसका रेलवे में सिलेक्शन हो गया। अपने पति से चार साल दूर रहकर उसने खुद को काबिल बना लिया। एक रोज उसके सास ससुर रजत के पास गए और उसे सारी बात बताई।
चार साल में उसने ऐसा क्या उखाड़ लिया? मैं जानता हूँ कि आप झूठ बोल रहे हैं। ये मुझे फंसाने के लिए उसकी तरह आप भी झूठ बोल रहे हैं। ठीक है, अगर तुझे विश्वास नहीं तो तू उसे नहीं अपनाना चाहता तो हम अपनी बहू के लिए कोई अच्छा सा लड़का देखकर उसकी शादी कर देंगे।
एक रोज रजत को किसी काम से रेलवे के दफ्तर जाना पड़ा। जब उसने वहाँ पर प्रीति को बैठे देखा तो वो हैरान रह गया, लेकिन वो बिना कुछ कहे ही वापस चला गया। उसे भरोसा नहीं हुआ। उधर रामदीन ने प्रीति की शादी की झूठी खबर रजत तक पहुँचा दी।
क्या वो शादी कर रही है?
रजत को उसके साथ बिताए पल याद आने लगे। वो जल्दी से अपने घर पहुँचा।
तुम मेरे अलावा किसी और से शादी नहीं कर सकती। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मुझे छोड़कर किसी और से शादी मत करो।
ये देख सब खुश हो गए। फिर रजत ने देखा कि वहाँ तो शादी की कोई तैयारी नहीं है। अरे ये सब एक नाटक था तुझे तेरे प्यार का एहसास दिलवाने के लिए।
मुझे माफ़ कर दो प्रीति, लेकिन मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता।
प्रीति भी उसके गले लग गई। अब सब कुछ भूलकर वो सब एक साथ खुशी खुशी रहने लगे। नूरपुर गाँव में रहने वाला किसान हरिया बड़ा ही मेहनती था। वो अपनी पत्नी के साथ रहता था। एक रोज हरिया नाश्ता करके जब अपने खेत पर पहुँचता है तो उसे किसी बच्ची की रोने की आवाज़ आ रही थी।
अरे ये तो किसी बच्चे की आवाज़ है।
वो खेत की उस ओर बढ़ा। तभी उसने देखा खेत में एक पाँच सिर वाली बच्ची ज़मीन पर पड़ी नज़र आई। हरिया उसे देख हैरान था।
हे भगवान, पाँच सिर वाली बच्ची।
हरिया ने उसे गोद में उठा लिया और खूब लाड लड़ाया। उसकी खुद की कोई संतान नहीं थी, इसलिए वो उसे घर ले आया।
घर आकर उसकी पत्नी रमा ने उससे पूछा, हे राम, पाँच सिर वाली बच्ची, इसे कहाँ से उठाकर ले आए?
खेत में मिली है मुझे, जैसे राजा जनक को माँ सीता मिली थी, और आज से ये हमारी बेटी है।
हमारी बच्ची <laughs> कितनी प्यारी है, हम इसका नाम लक्ष्मी रखेंगे। लेकिन गाँव वालों ने जब उस बच्ची को देखा तो वो डर गए। सब हरिया से कहने लगे,
अरे भाई, मुझे तो लगता है ये किसी डायन या चुड़ैल का बच्चा है। इससे पहले कि कोई अनहोनी हो, इसे उठाकर फेंक दो। लेकिन बच्चे तो भगवान का रूप होते हैं ना, फिर फिर ये चुड़ैल कैसे हुई?
और इसके आने से आप लोगों पर तो कोई परेशानी आई नहीं ना, और हमारे जीवन में तो खुशियाँ आ गई। जनक पुत्री स्वयं हमारे यहाँ पधारी है, अब आप सब यहाँ से चले जाइए। हाँ हाँ चले जाएँगे चले जाएँगे, लेकिन आज के बाद कोई भी अनहोनी हुई ना गाँव में फिर देखना। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, उल्टा उसके आने से गाँव में और भी खुशहाली आ गई। बंजर ज़मीन उपजाऊ हो गई, गाँव में अच्छी फ़सल होने लगी। ऐसे ही समय बीता और अब वो 21 साल की हो गई। हरिया उसके लिए लड़का ढूँढने लगा, लेकिन पाँच सिर देखते ही सब डर कर भाग जाते।
आ, नहीं नहीं, इस भूतनी से हमें अपने बेटे की शादी नहीं करवानी। क्या पता कल को बच्चे भी ऐसे ही डरावने हो। ना बाबा ना।
हरिया और रमा सबके सामने रोते गिड़गिड़ाते, लेकिन कोई उनकी बात नहीं सुनता। ये देख लक्ष्मी को बहुत बुरा लगता। एक रोज जब वो खेत से लौट रही थी तो उसने देखा एक मोटरसाइकिल जिसमें जवान लड़का था, बारिश में फिसलन के कारण उसकी बाइक नदी में जा गिरी। हे प्रभु, ये क्या हो गया? लक्ष्मी भी झट से नदी में कूद गई। वो उसका हाथ पकड़कर उसे बाहर ले आई। उस लड़के को जब होश आया तो वो उसे देखकर डर गया। उस लड़के का नाम रोहन था।
कौन हो तुम? कौन हो?
देखो, डरो मत, मेरा नाम लक्ष्मी है। लक्ष्मी ने उसे सारी बात बताई। रोहन ने उससे माफ़ी मांगी।
मुझे माफ़ करना, आपने मेरी जान बचाई और मैंने आपको गलत समझा।
कोई बात नहीं, मेरी किस्मत ही ऐसी है, मेरे पाँच सिर देखकर कोई भी डर जाता है। ये कहकर लक्ष्मी की आँखों में आँसू आ जाते हैं।
देखिए, मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरा इरादा आपका दिल दुखाने का नहीं था।
रोहन पास ही के गाँव के जमींदार का बेटा था। उसके पास किसी चीज़ की कमी नहीं थी। वो अपनी ज़िंदगी से परेशान था। कुछ समय पहले उसकी पत्नी जिससे उसकी लव मैरिज हुई थी, उसकी मौत हो गई थी और उसका चार साल का एक बेटा था। रोहन की माँ रोहन की दूसरी शादी करवाना चाहती थी, लेकिन वो करना नहीं चाहता था। उसे लगता था सौतेली माँ उसके बच्चे को सगी माँ जैसा प्यार नहीं दे पाएगी। उसकी सारी बात सुनने के बाद लक्ष्मी ने कहा, आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि दूसरी औरत उसे वो प्यार नहीं दे पाएगी?
अच्छा तो क्या आप बनेंगे मेरे बेटे की माँ और देंगे उसे वो सारा प्यार?
लक्ष्मी ने घर पर इस बारे में बात की और उन्होंने उन दोनों की शादी करवा दी। रोहन उसे ब्याह कर घर ले आया। उसे देख उसकी माँ सावित्री बोली, बेटा, इस चुड़ैल को कहाँ से ले आया?
माँ, ये आपकी बहू है और मेरी पत्नी, हमने शादी की है।
क्या तुझे पूरी दुनिया में यही चुड़ैल मिली थी ब्याहने के लिए? इससे तो अच्छा होता तू कुंवारा ही रहता।
माँ, ये सब छोड़ो और अपनी इस पाँच सिर वाली बहू का गृह प्रवेश करो।
ना बाबा ना, मैं तो इस डायन का गृह प्रवेश बिल्कुल ना करूँ, कहीं मुझे कुछ हो गया तो। तभी सावित्री गुस्से में अंदर चली गई। वहीं पास में रोहन का बेटा वंश खड़ा था, जो कि लक्ष्मी को बड़े गौर से देख रहा था। वो झट से मंदिर में रखी आरती की थाली उठा लाता है और उससे अपनी पाँच सिर वाली माँ का गृह प्रवेश करवाता है। लेकिन वो अभी भी लक्ष्मी को हैरानी से देखे जा रहा था। लक्ष्मी ने उससे कहा, तुम वंश हो ना? बहुत प्यारे हो। आओ, अपनी माँ के पास आओ। भला अपनी माँ से कोई डरता है क्या? माना कि मेरे पास सिर हैं, लेकिन हूँ तो मैं तुम्हारी माँ ना। कुछ ही दिनों में वंश ने उसे अपनी माँ मान लिया। लक्ष्मी भी उसके बिना नहीं रह पाती। लेकिन कुछ ही दिनों में लक्ष्मी को महसूस हुआ कि उसकी सास सावित्री न केवल उसे नापसंद करती है, बल्कि वंश को भी कुछ खास पसंद नहीं करती। वो गुस्सा आने पर उसकी खूब पिटाई करती। मेरा इतना महँगा कांच का शोपीस तोड़ दिया, रुक तो अभी बताती हूँ। सावित्री उसकी खूब पिटाई करने लगी। माँ जी, ये क्या कर रही हैं आप? इस मासूम से बच्चे को क्यों मार रही हैं? आपको मुझे जो कहना है कह लीजिए, लेकिन इसे मत मारिए। बड़ा लगाव हो गया है ना तुझे इससे, ले फिर तू भी खा। और अगर इस बारे में रोहन से कुछ भी कहा ना तो तेरी और हड्डियाँ तोड़ूँगी, समझी? ऐसे ही बरसात का मौसम शुरू हो गया। एक बार तो लगातार चार दिन तक भारी बारिश होती रही, जिससे कि गाँव में बाढ़ आ गई।
अरे बचाओ, अरे कोई बचाओ, मेरे बच्चे, मेरी पत्नी कहाँ गए, कोई बचाओ।
पूरे गाँव में हाहाकार मच गया। सावित्री ने इस बात के लिए लक्ष्मी को जिम्मेदार ठहराया। देखा रोहन, मैं ना कहती थी ये डायन है डायन मनहूस। चालीस साल से अपने गाँव में बाढ़ नहीं आई, लेकिन इसके आते ही बाढ़ आ गई। वो तो शुक्र है अपना घर तीन मंजिला है, इसीलिए हम बच गए। ये सब तेरे पाँच सिर वाली पत्नी की वजह से हुआ है। इससे पहले कि हम सबको भी खा जाए, मुझे उसका कुछ करना होगा। ये कहकर सावित्री ने लक्ष्मी को तीसरी मंजिल से नीचे गिरा दिया और वो बाढ़ के पानी में बहने लगी।
बचाओ, कोई बचाओ, बचाओ, कोई बचाओ, बचाओ, कोई बचाओ।
रोहन उसे बचाने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन तभी उसने देखा कि आसमान से एक तेज बिजली कड़की और उसमें से पाँच सिर वाली बूढ़ी औरत प्रकट हुई। फिर उसके चुटकी बजाते ही बारिश रुक गई और पल भर में सब कुछ सामान्य हो गया। सावित्री और रोहन ये सब देख रहे थे। मैंने कहा था ना ये लोग कोई डायन है। तभी पाँच सिर वाली वो बूढ़ी औरत गीता बोली, ये मेरी बेटी है। इक्कीस साल पहले मैंने ही इसे जन्म दिया था। हम दूसरे लोक से आए हैं। हमारे यहाँ पाँच सिर ही होते हैं। जब मैंने इसे जन्म दिया उस समय सूर्योदय होने वाला था। अगर मैं ये धरती लोक नहीं छोड़ती तो ये धरती गायब हो जाती, इसलिए मुझे मजबूरी में इसे छोड़कर जाना पड़ा। और 21 वर्ष के पश्चात ही हम वापस धरती लोक पर आ सकते हैं।
तुम्हारी सौतेली माँ ने इस पर बहुत अत्याचार किए हैं। इस पर ही नहीं, तुम्हारे बेटे और पहली पत्नी पर भी। उसकी हत्या जायदाद के चक्कर में इसी ने की है। यहाँ तक कि तुम्हारी मोटरसाइकिल के ब्रेक्स भी इसी ने फेल किए थे। ये सब सुनकर रोहन गुस्से में आ गया और उसने अपनी सौतेली माँ को पुलिस के हवाले कर दिया। गीता जाते जाते अपनी शक्तियों से लक्ष्मी का सिर ठीक कर गई। अब उसका भी सिर आम लोगों की तरह हो गया। अब लक्ष्मी अपने पति और बच्चे के साथ खुशी खुशी रहने लगी।